हेलो सुजोंट्स कैसे हैं आप उमीद है आप सब खुश होंगे और अच्छा पढ़ रहे होंगे प्यारे बच्छो आज हम इंटरमेडियर न्यू बुक मैतेमेटिस का एक्साइज 2.2 करने जा रहे हैं 2.1 हमा लेडी कर चुके हैं इसकी विडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में पूट कर दूँगा आप वहां देख सकते हैं आज 2.2 का Q1 करते हैं और फर्दर Q1 करने जा रहे हैं तो आएए देखते हैं Q1 क्या बोल रहा है Q1 में हमें क्या करना है टोटल 16 पार्ट्स है तो 16 पार्ट्स में हमें यह इडिनिफाय करना है यह फंक्शन कौन से हैं है अजार अलजब्रिक है एकस पॉनिशल है और वंक्षण है इसिंपल एकस और वैरीयबल लखा वाए वायड़िपेंड कर रहा है X के उपर ठीक है और X एंडिविर्ट वेरीबल है तो ये simple अलजबरिक function है algebraic part 2 ये ट्रिग्नोमेटिक function है लेकिन power के इसाब से हमें नजर आ रहा है कि ये inverse trigonometric function है तो simple ये inverse trigonometric function पार्ट 3 यह exponential function है with base 2 ठीक है exponential function में क्या होता है base constant होता है और power variable होता है यहाँ पर देखें base constant 2 है कुछ भी base हो सकता है except 1 यहाँ base 2 है power x plus 1 है यह exponential function है पार्ट 4 पार्ट 4 में जैसा के नजर आ रहा है कि लोगर्थम लिखा हो है base 5 यह simply logarithm function है हमें लिखेंगे logarithm function नेक्स्ट पार्ड फाइव थ्री सायन एक्स तो simply यह क्या है टिग्रमेटिक फंक्शन है प्री गौनो मेट्रिक फंक्शन है नेक्स्ट यहाँ यह base लिखे constant है power क्या विरियेबल है विच इस टिग्रमेटिक लिखा हुआ है सायन एक्स तो यह भी क्या exponential function है तो simply हम लिखेंगे exponential नेक्स्ट उपरी भी polynomial नीचे भी polynomial यह rational expression है लेकिन हमें यहाँ सिर्फ बताना है कि expression कौन सी है तो यह simple algebraic function है नेक्स्ट एक्स पार्ट सायन एक्स ओवर सेक्स लिखावा है तो simple यह भी trigonometric है पार्ट 9 क्योंकि यह log with base a लिखावा है आगे बले कुछ भी लिखाओ आप सिर्फ देखना है कि यह यहाँ पर क्या लिखावा है तो यह logarithm है simple तो लिखेंगे लोगर्फिम फॉंक्शन नेक्स्ट यहां लिखावा है कॉसेक इन्वर्स यहां तो इसका एंगल जो है रूट के अंदर एक्स ओवर मानस और लिखा हुआ है लेकिन हमें simple देखना है इसको तो इन्वर्स है कौन सा trigonometric inverse function है तो यह inverse trigonometric function next यहां 10 लिखावा है इसके एंगल में cynics लिखावा है तो 10 मीन्स simple trigonometric function है तो यहां simple आ गया trigonometric function function यह algebraic के simple rational एक्सपेशल लिखी वी है तो इसको बोलेंगे हम algebraic function थर्टिन पार्ट यहां लिखावा है sin hx देखें एंगल में hx लिखावा है बैसिकल यह क्या हापरबुलिक function है जब यह sign के बाद h लिखाओ एक्स वैसे लिए अंगल था तो यह hyperbolic function है hyperbolic then अब यहां लिखावा है ln cos hyperbolic x तो ln लिखावा है it means hyperbolic है लेकिन कौन सा इंवर्स पावर लिखी माइनस वन तो यह इनवर्स ट्रिग्नमेटिक फंक्शन है inverse hyperbolic function अच्छीन लास्ट यहां लिखावा है cos inverse lnx इसका एंगल है तो हमें सिर्फ यह देखना है function कौन सा है तो यह इनवर्स ट्रिग्नमेटिक फंक्शन है इनवर्स ट्रिग्नमेटिक फंक्शन प्यारे बच्चों question number two में हमें यह identify करना है तो given जो functions है वह explicit है या implicit अब देखें explicit क्या होता है जिसमें y और x separate हो सके है means y जो dependent variable है वो x independent variable से अलग हो सके means एक साइड पे y हो और दुसरी साइड पे क्या हो एक सो ठीक है independent variable तो उसको बोलते है explicit function implicit function ऐसे होते हैं जिसमें x y separate ना हो सके हैं उसको बोलते हैं implicit function तो यहां check करते हैं कि यह function कौन सा है देखें यहां अगर मैं y common भी लेता हूँ फिर भी यहां y बच जाएगा तो जब भी x square y square multiple में हो तो वहां x y common नहीं निकलेगा अगर मैं यहां y common भी ले लेता हूँ कि y is common तो यहां क्या बचेगा x y फिलस यहां y common हो गया तो क्या बच्चा 5x और is equal to minus 7 कर दो तो y यहां separate नहीं हो रहा ठीक है तो यह function कौन सा होगा implicit function implicit function next पर आते हैं यहां देखें y अलग है और x variable अलग है means dependent variable y और independent variable x अलग है यहां पर एक भी y नहीं है multiple में नहीं है y तो यह already क्या है explicit हो गया है explicit function third part पर आते हैं यहां पर भी same situation है अगर मैं यहां y separate करना चाहूँ common लेना चाहूँ तो यहां y नहीं निकलेगा देखें यहां y फिर भी बच जया गया तो y common लेके अलग हम नहीं कर सकते इस function में तो यह भी क्या होगा implicit function है next fourth part में यहां पर भी y separate नहीं हो सकता क्यूंग यहां y square है अगर इस y को यहां लेके आए y common ले लें तब भी common निकलेगा देखें x y square minus 3 x y is equal to 2 y minus x square अगर मैं y common भी लेता हूँ तो यहां x y minus 3 x बच जाता है means मैं लिखू y is equal to 2 minus x square over x y minus 3 x तो देखें y separate हो गया लेकिन यहां फिर भी y बच रहा है यहां x के साथ आ रहा है यह यह भी क्या है implicit function ही है next यहां पर देखें right side कहीं पर भी y नहीं है x है उपर भी निचे भी तो यह क्या है explicit function means यहां y already separate हुआ है तो हम क्या करेंगे इसको लिखेंगे explicit function last last में यह भी implicit है क्यों y कभी भी यहां separate नहीं हो सकता y are divided हो जागा तो फिर भी क्या होगा x यह y common नहीं निकलेगा तो हमें क्या मिल जागा यह भी implicit function we are students question number 3 में हमें different functions के graph बनाने है तो part 1 में exponential function है with base e और part 2 में क्या है logarithm function with base 10 दो function से इनके graph बनाना है तो हम छोटी क्रास में पढ़के हैं कि x input होता है और y क्या होता है f of x means dependent variable होता है आप input देंगे तो आपको output रखेंगे तो e की power 0 1 हो जाएगा then यहां one put करेंगे तो e की power 3 क्या हो जाएगा 20.085 फिर 2 रखेंगे 236 e की power 6 क्या होगा 403.429 जब यह में 3 रखेंगे तो क्या होगा e की power 9 तो उसकी value हो जाएगी 810.083 तो यह exponential function क्या होता है जितनी आप value increase करते जाएगे तो यह shoot up होता जाएगा और जितना आप negative के तरफ जाएगे तो यह क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा और approach करेगा 0 को means approach करेगा x coordinate को लेकिन 0 होगा नहीं तो अब देखें इसकी value put करते है x 0 पर y कितना आ रहा है 1 तो देखें x 0 यहाँ पर है और y 1 यहाँ पर है तो dot हम यहाँ दे रहें then x की value 1 पे 20 point something आ रहा है तो x की value 1 यहाँ है और 20 तकरीबन यहाँ पर है प्यारे बच्चो देखें 2 के उपर क्या है 403 shoot up हो गया है तो देखें अगर मैं यहाँ लिखता है minus 1 x की रकम minus 1 तो यह 0 में आए जाएगा तो graph क्या होगा यह यहाँ से descending में जाएगा decrease होना चुछ अपरोच करेगा x कोडिनेट को लेकिन 0 कभी भी नहीं होगा यह और यहाँ क्या होगा exponentially increase हो जाएगा और 1 से shoot up हो जाएगा और इस तरह graph move होना चुछ जाएगा तो यह graph exponential का हमरे पास आ चुका है तो यह exponentially increase करता है part 2 के पर logarithm function जैसे आप 0 put करेंगे तो यह negative infinity को टच गरेगा तो देखें x 0 यहाँ यहाँ पर x 0 होता है और y भी 0 होता है तो x 0 पर क्या होगा graph negative axis को approach करेगा 1 पर क्या रहा है 0 जब x हम क्या रख रहे है 1 तो x 1 पर क्या रहा है y coordinate 0 तो यहाँ पर आएगी point ठीक है point यहाँ गई फिर 2 पर क्या रहा है point 903 तो something 2 पर यहाँ पर point आएगी तक्रीबन फिर 3 पर क्या रहा है 1.43 तक्रीबन यहाँ पर होगा graph तो यह graph क्या होगा इस तरह भूग होगा इसे graph होगा और यहाँ पर क्या करेगा एगी point अपरोच करेगा ठीक है negative y axis के जाएगा minus and 3 means y clearly negative तो negative y axis को अपरोच करेगा यह part 3 and part 4 part 3 में जो function दिया हुआ है इसको बहते है इसको अरूट function यह function हम पर चुके है तेटर नुबर 8 new book first year के अंदर basically यह क्या है circle की equation है इसको आप solve करें squaring on both side करें यह हो जाएगा y square is equal to 36 minus x square means अगर x square यहां लेके आए तो यह हो जाएगा positive और y is equal to 36 है यह equation of circle है जिसका radius क्या है 6 है कि यहां होता है r square means में six का square लिखता हूं ऐसा circle जिसका center क्या हो 0,0 means origin तो इसका radius कितना है 6 है इसका radius तो simply अगर draw करें इस method से यहां directly कोई issue नहीं है इसका center जो है वो radius का circle का वो क्या है 0,0 end वो radius क्या होता है आमें पता है center से लेकर यह वाला distance होता है radius तो चाहे right side हो चाहे left side हो तो circle अगर हम बनाएंगे तो यहां upper portion बनेगा circle का अब जारी मेते यहां भी 6 centimeter होगा radius तो यह क्या होता है constant होता है तो यह क्या बन जाएगा अगर पूरा circle हम draw करेंगे तो circle यह हो जाएगा यहां पर भी तक्रीबर जिराफ हो जाएगा यह अब क्योंकि हमें पूरा circle नहीं बनाना है हमें half circle बनाना है इसको अगर हम solve करते हैं तो यह क्या हैगा यहां आता है plus और minus हमें सिर्फ circle का upper portion दिया हो गया है अगर यहां plus minus होता तो हम अपर portion भी बनाते है और lower portion बनाते है ल minus 6 का score होता है 36 36 minus 36 क्या हो जाएगा 0 तो 0 का score root क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो अगर minus 6 put करते हैं तो y की रकम हमें क्या मिलती है 0 मिलती है हमें पता है on the x axis y coordinate क्या होता है 0 होता है और on the y axis x coordinate 0 होता है तो जैसे आपने minus 6 रखा तो y 0 अगर x आप 0 put करते हैं तो 6 आ रहा है y की value तो x 0 यहां है और y positive यहां पर है ठीक है यहां आ गया then x के रकम positive 6 और y क्या रहा है 0 आ रहा है तो हमारे जो graph होगा या upper portion होग इस सवाल के मताबिक इस graph के मताबिक हम lower portion नीम बनाएंगे basically यह equation of circle है जिसका सिर्फ upper portion हमें draw करने के लिए बोला गया है यहांदे clear next अब यह graph यहां से लेकर यहां तक है यह portion जो है आपको draw नहीं करना है यह सिर्फ बताने के लिए graph सिर्फ यहां से लेकर यहां तक है आदा चलके तो ellipse की equation क्या होती है x square over b square plus y square over a square is equal to 1 देखें जो भी बड़ी रकम होती है वो उसका measure axis होता है और जो छोटी रकम होती है उसका minor axis होता है तो 25 यह बरायट इसका measure axis on the y axis है तो मैंने यहां लखा है a square x square के दिचे 16 लखा है तो छोटी रकम है तो यह b square और ellipse में हमेशा a square जो है बड़ा होता है b square से यहां यह बोलें a बड़ा होता है b से ए जो है वो length of the measure axis है तो अब देखें a की रकम यहां क्या होगी हमें क्या मिलेगी a square अगर 5 है 25 है तो a क्या मिलेगा 5 then b square क्या है 16 तो b क्या आजाएगा 4 आजाएगा ठीक है अब measure axis क्योंके यहाँ पर है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक यह measure axis है और minor axis क्या है b 4 है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक उसकी जो figure होगी वो यह होगी यह इसकी figure होगी अब यह इसका measure axis है total 5 से लेकर minus 5 तक है means 10 होगया और positive 4 से लेकर negative 4 तक क्या होगी है 8 तो यह length होगी minor की और यह होगी measure की तो यह वाला graph elliptical तो यह के ellipse है इसका measure axis on the y axis है book के अंदर यह लखा हुआ है on the axis जो के wrong है यह हमेशा बढ़ाई होता है और य के नीचे लिखावाई तो यह इस तरह होगी vertically horizontally ellipse नहीं होगा प्यारे बच्चों उमीदे आज का lecture आपको सभी में आया होगा हमने exercise 2.2 के question number 3 तक हमने solve कर लिए जहां भी रहें खुश रहें वो आबाद रहें पाकिस्तान जिन्दाबाद